वृश्चिक राशि वालों, नमस्कार मित्रों, जय माता दी। दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel के खास और महत्वपूर्ण ज्योतिष कार्यक्रम में। मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कुल देवी देवता के आशीर्वाद से आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों बधाई हो, अब आपकी अच्छे दिन की शुरुआत हो चुकी है। दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, भगवान का खेल शुरू हो गया है। घर बैठे बैठे आपकी पांच बड़ी इच्छा पूरी हो जाएगी। जी हां दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, तीन तीन बड़ी शक्ति आपके साथ जुड़ गई है। आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आपको मिलेगा एक बहुत ही बड़ी कीमती चीज, जिस प्रकार आपका भी होश उड़ जाएंगे। परंतु दोस्तों, आप अपने पूरे घर को ताला लगाकर वीडियो देखना, क्योंकि यह बात अगर गलती से भी बाहर निकल गई तो दोस्तों ये कीमती चीज आपको नहीं मिल पाएगी, क्योंकि आपको मिलने से पहले ही कोई और इसे प्राप्त कर लेगा। इसलिए बंद कमरे में ही वीडियो देखना। जी हां दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। वह कहते हैं ना, अगर भगवान जिस व्यक्ति के ऊपर एक बार मेहरबान हो जाते हैं, उसे व्यक्ति का तो काया ही पलट जाता है, उनका तो जीवन ही सुधर जाता है। धन दौलत, इज्जत, शोहरत, मान सम्मान, गाड़ी, बंगला, घर, परिवार, संतान व अन्य प्रकार के सुख क्षण भर में ही मिलने लगता है। ठीक ऐसा ही अब आपके साथ होने वाला है। जी हां, जिन खुशियों की तलाश आप लंबे समय से करते आ रहे थे, वह सभी खुशियां अब आपके चरणों में होगी। जी हां, एक कहावत है, जो इंसान भगवान के चरणों में झुकता है, भगवान उनकी सारी समस्याएं दूर कर देता है और उनके जीवन धन धान्य से परिपूर्ण कर देता है और उस इंसान की चरण की वैल्यू बढ़ जाती है। दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें कि अपनी जिंदगी का नया रूपरेखा देखो, अगले 24 घंटे के अंदर चील की तरह उड़ान भरेगी आपकी किस्मत। जी हां, देखने वालों को भी सदमा लगेगा, क्योंकि दोस्तों अब आपकी जिंदगी की बाजी पलटने वाली है। जी हां, और सच्चाई जानकर चौंक जाएंगे आप। दोस्तों, आज की यह वीडियो बहुत ही खास है, जो इसे शुरू से लेकर अंत तक नहीं देखेगा वह बदनसीब ही होगा, क्योंकि दोस्तों आज की यह वीडियो आपके लिए रामबाण साबित होने वाला है। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, आपकी किस्मत हाई स्पीड से उड़ान भरने वाली है। जी हां, अब आपकी तरक्की और आपकी कामयाबी देखकर दुश्मन आग की तरह जलेंगे, क्योंकि दोस्तों बात ही कुछ ऐसी है। आपके गली मोहल्ले में, आपके आस पड़ोस में आपके दुश्मन तो चलेंगे ही, लेकिन अब आपके अपने ही आपसे जलने वाले हैं। जीवन दोस्तों, लोग यह सोचकर हैरान होंगे कि आखिर इन्होंने अपने जीवन में कर क्या रहा है और इतनी बड़ी कामयाबी, इतनी बड़ी सफलता इन्हें मिल कैसी रही है। यही सोचकर सब लोग परेशान होंगे। तो दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, अंतरिक्ष के कई ग्रहों में बदलाव हो चुके हैं। बहुत से ग्रह अपना राशि परिवर्तन कर चुके हैं और जब ग्रह गोचर अपनी साल बदलते हैं तो इसका प्रभाव सीधा सीधा हमारे जीवन में पड़ता है।
जी हां दोस्तों, आप सभी को बता दें, ग्रहों के राजकुमार भगवान सूर्यदेव जी के आशीर्वाद से अब आपका किस्मत बदलने वाला है। जी हां दोस्तों, किस्मत बदलने में वक्त नहीं लगता है। इंसान का किस्मत रातों रात बदलता है और जब किस्मत और भाग्य साथ हो तो जिंदगी बदलने में जरा सी भी देर नहीं लगती है। जी हां दोस्तों, और एक अच्छी बात यह है कि आप अपने जीवन में बहुत अच्छी कर्म की है और जो लोग अच्छे कर्म करते हैं, सत्य के मार्ग पर चलते हैं, दूसरों का भला करते हैं, ऐसे इंसान को भले कुछ समय के लिए दुख तकलीफ होता है, मानते हैं, लेकिन ऐसे लोगों के ऊपर भगवान हमेशा मेहरबान रहते हैं। अगर यकीन ना हो तो आप जब भी मुसीबत में हो, आप उस समय अपने इष्ट देव को, आप उस समय अपने भगवान को एक बार जरूर याद करके देखना, मैं आपको यकीन दिलाता हूं उस समय भगवान आपकी जरूर सुनेंगे। जी हां दोस्तों, भले भगवान दिखाई नहीं देते हैं, लेकिन इंसानों का अच्छाई और बुराई सब देख रहे हैं। इसीलिए तो कहते हैं भगवान की महिमा अपरंपार है। अगर आपको भगवान की महिमा समझनी है तो आपको भगवान से दिल लगाना होगा। जी हां दोस्तों, एक बात हमेशा याद रखना, अगर आपको दिल लगाना है तो आप अपने मां बाप से दिल लगाइए, आप अपने भगवान से दिल लगाई है, क्योंकि ये लोग कभी आपका बुरा नहीं सोचते हैं। दोस्तों, एक सत्य की बात बता रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। जब आप अपने जीवन में आगे बढ़ने लगते हैं, जब आप अपने जीवन में कुछ नया करने लगते हैं, कुछ बड़ा करने लगते हैं, तो ऐसे में जो लोग आपका सबसे खास है, जो लोग आपका सबसे प्रिय, सबसे पहले, उन्हीं लोगों को आपसे जलन होने लगती है। आप लोगों के प्रति कितना भी अच्छा कर लो, लोगों को आप कितना भी भला कर लो, लेकिन वही करेंगे जो उनका आदत है। जी हां, इसलिए यहां कोई किसी का नहीं होता है, यह अटूट सत्य है। दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। आगे वीडियो में बहुत गहरे गहरे राज हम आपको बताने वाले हैं, खुशखबरी भी आपको सुनाएंगे और सावधानियां भी हम आपको बताएंगे कि कौन से समय में कौन सी सावधानियां बरतने से आप बड़े बड़े खतरों से बच सकते हैं। लेकिन उससे पहले भगवान सूर्य देव जी जो भी सच्चे भक्त हैं, वो सबसे पहले वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जिस भी भगवान को आप सच्चे दिल से मानते हैं उनका जय जयकारा जरूर लगाएं। तो आइए किसी के साथ बात करते हैं और जानते हैं कैसा रहेगा आज का दिन, किस तरह से आपकी किस्मत उड़ान भरेगी, कौन कौन से लाभ होंगे, समस्त जानकारियां देंगी इन बदलती ग्रह गोचर के चाल के आधार पर। दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे नौकरी करने वालों के लिए समय बहुत अच्छा रहेगा। जो लोग प्राइवेट नौकरी करते हैं उनके लिए भी समय बहुत अच्छा है और जो लोग सरकारी नौकरी करते हैं उनके लिए तो सोने पर सुहागा होने वाला है।
जी हां दोस्तों, क्योंकि इस समय आपकी प्रमोशन होने की योग्य दिखाई दे रही है। लेकिन दोस्तों एक बात ध्यान में रखिएगा, अगर आप नौकरी में बदलाव करना चाहते हैं तो अच्छी तरह से सोच विचार कर लीजिएगा, नहीं तो आगे चलकर आप ही को पछताना पड़ेगा। जी हां, इसलिए जल्दबाजी में फैसला मत लीजिएगा, सोच विचार कर कर ही और अपने घर वालों से ही सलाह मशवरा करके ही फैसला लीजिएगा, तो यह आपके लिए बेहतर होंगे। माना कि एक मिनट में जिंदगी नहीं बदलती है, लेकिन एक मिनट में सोच कर लिया गया फैसला पूरी जिंदगी बदल सकती है। इसलिए दोस्तों फैसला बहुत ही सोच समझ कर लीजिएगा। आने वाली अगले 24 घंटे जो लोग गृहस्थ जीवन जी रहे हैं उनके जीवन में थोड़ी सी परेशानी आने वाली है। जी हां, लेकिन आपको चिंता नहीं करना है, यह परेशानियां आएंगी और कुछ समय बाद अपने आप खत्म हो जाएंगे। लेकिन आज आपको थोड़ा सा शांत स्वभाव के बने रहना होगा, क्योंकि दोस्तों आज आपके अंदर गुस्सा बहुत ज्यादा आने वाला है और गुस्से के कारण आप नुकसान भी कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, दोपहर तक आपको थोड़ा सा सावधान रहना है। फिर दोपहर के बाद आप जिस तरह से अपनी जिंदगी जी रहे थे उसी तरह से चलता रहेगा। लेकिन शाम के समय आपके घर में कोई मेहमान आने की संभावना है। ग्रह सितारे हमें इस बात को लेकर संदेश दे रहे हैं कि इस राशि के जातकों के घर में किसी नए मेहमान का आवागमन हो सकता है। जी हां, जिससे आपके घर में खुशी भरा माहौल रहेगा और वही खुशी में घर के सभी सदस्य सराबोर नजर आएंगे। आने वाले अगले 24 घंटे बेरोजगार लोगों के लिए परेशानी बढ़ने वाली है। जी हां, एक बात हमेशा याद रखना, खाली दिमाग शैतान का घर होता है। इसलिए दोस्तों खुद को खाली कभी नहीं रखना है, कुछ ना कुछ करते रहना है। इंसान को कभी भी खाली बैठकर नहीं रहना चाहिए। इससे आप खुद को दूसरों से कंपेयर करेंगे और आप डिमोटिवेट होंगी। जी हां, इसीलिए हमने कहा है खाली नहीं बैठना चाहिए, खाली दिमाग शैतान का घर होता है। शादीशुदा जीवन जी रहे लोगों के लिए समय बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन जिनके बच्चे हैं वह लोग अपने बच्चों पर जरा ध्यान रखिएगा, क्योंकि आपकी लापरवाही के कारण छोटी मोटी दुर्घटना हो सकती है। दोस्तों इसलिए अपने बच्चों पर अपनी पैनी निगाहें बनाए रखें कि आपके लिए बेहतर होंगे। इस समय आप नशापान, लॉटरी, व्यसनों से बिल्कुल दूरी बनाकर रखिए, क्योंकि इससे आज आपको नुकसान हो सकता है और दूसरों के कारण आपको भरपाई करना पड़ सकता है। इसलिए दोस्तों इन लोगों से जितना दूर रहे उतना आपके लिए बेहतर होंगे। स्थितियां और घटनाएं इस प्रकार बदलेंगे कि आपको पहले से सोच समझकर लिया गया एक फैसला बदलना पड़ डी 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 एच सकता है। आपको जीवन में आने वाली चीजों के प्रति अधिक जिम्मेदार रवैया अपनाना होगा।
आप अपने पहले तय किए गया कार्यक्रम के अनुसार नहीं चल पाएंगे, क्योंकि आपको कुछ अप्रत्याशित घटनाओं के कारण अपना कार्यक्रम बदलना पड़ सकता है। इस अप्रत्याशित घटना के कारण आपके छोटी अवधि के लगभग सभी कार्य प्रभावित होंगे। आपकी सृजनात्मक शक्ति दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जाएगी, लेकिन इसके साथ साथ आपका काम भी बढ़ता जाएगा। ऐसी स्थिति में आपको अरोमा थेरेपी की साथ साथ मसाज करवाकर भी खुद को आराम देना चाहिए। नियमित रूप से एक्सरसाइज आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित होगी और इससे आप अपने दैनिक जीवन की चुनौतियों का सामना करने के लिए शारीरिक रूप से फिट रहेंगे। आपके दिल दिमाग में एक साथ बहुत सी विपरीत भावनाएं चल रही हैं। वास्तव में आपके लिए एक से अधिक रोमांटिक पार्टनरों में से किसी एक को चुनना बहुत मुश्किल हो रहा है। हालांकि इसका जवाब बिल्कुल स्पष्ट ही है, फिर भी आपको कई बार अलग अलग भावनाएं अपनी तरफ खींचेगी। इसीलिए इस समय अपनी लव लाइफ के बारे में कोई भी बद्धा फैसला न लें। अपने बेकार हो गए प्रयासों से निराश ना हो। आपको फिर से खड्डीढे होकर प्रयास और कार्य करने की जरूरत है। बेशक आपके द्वारा दी गई जानकारियों से अहम मुद्दों का हल न निकला हो, लेकिन आपको इससे कुछ जटिल विवरणों की एक बेहतर जानकारी मिलेगी। आप आज के दिन का आनंद ले, क्योंकि अतीत के निवेश से आपको आर्थिक रूप से लाभ होगा। दिन के आगे बढ़ने के साथ चिंता भी बढ़ेगी, लेकिन लक्ष्य प्राप्त करने तक हिम्मत ना छोड़ दें। हारना या जीतना नहीं, आपके प्रयास सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। आपने निरंतर प्रयास किए हैं, लेकिन अभी इन्हें बनाए रखना होगा। समस्याओं की तह तक जाने की कोशिश करें ताकि इन्हें हमेशा के लिए खत्म कर सकें। आप पिछले कुछ समय से लगातार लंबी स्वास्थ्य समस्याओं से जूझ रहे हैं, परंतु आज से आपकी स्वास्थ्य सुधार की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। अगर आपकी कोई स्वास्थ्य संबंधी समस्या काफी पुरानी है, तब भी आपको इसके लिए आज कोई लंबे समय तक के लिए समाधान मिल जाएगा। कुल मिलकर आज आपके स्वास्थ्य में सुधार होगा। सुधार की प्रक्रिया को तेज करने के लिए अपने खान पान पर विशेष ध्यान दें। आप आज प्रेम से ओतप्रोत होना चाहते हैं और आज के दिन आपने अपने साथी के साथ साझा करने के लिए योजना बनाई है, लेकिन अन्य प्रतिबद्धताओं के चलते आज आप रोमांस और प्यार से दूर रह सकते हैं। समय के अभाव के कारण आपको प्रेम प्रसंगों से दूर होना पड़ सकता है, लेकिन फिर भी अगर आप कुछ बड्ढा न कर पाए तो कुछ लघु व प्यार से ओतप्रोत, कुछ प्रेम से भरी वस्तु या अपना त्वरित प्रेम अपने साथी को आप दिखा जरूर सकते हैं। कार्यस्थल पर आपका ध्यान भटक सकता है, जो कि आपकी उत्पादकता को कम कर सकता है। आज का दिन सभी भावनात्मक और वास्तविक मुद्दों के मामले उतार चढ़ाव भरा रहेगा।
ग्रहों की चाल यह बता रही है कि आप सुबह भावनात्मक बने रह सकते हैं और सब चीजों के बारे में अपनी भावनात्मक प्रतिक्रिया के नजरिए से ही सोचेंगे। इससे कुछ गलत फैसलों की भी संभावना है, लेकिन शाम तक सब ठीक हो जाएगा और आप और स्पष्ट तरीके से सोच और देख पाएंगे। पिछले कुछ दिनों से आप स्वास्थ्य की समस्याओं से लगातार परेशान हो रहे हैं, लेकिन आप आज इनके लिए कोई संतोषजनक तरीका खोज पाएंगे। ध्यान रखें कि कोई भी तरीका समय तो लेता ही है, आपको धीरज तो रखना ही होगा, लेकिन यह भी तय है कि अगर आप नियमों का शीश ए पालन करेंगे तो काफी हद तक अपनी परेशानी से मुक्ति पा सकते हैं। हो सकता है कि आपके पार्टनर का दिमाग कुछ बदलावों के बारे में सोच रहा हो, उनकी रुचि अब जीवन को साहसिक तरीके से जीने में हो गई लगती है और इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए उन्हें कई तरह के प्रयोग करने पड़ेंगे। आपको भी अपनी खाने की आदतें या निवास बदलना पड़ सकता है। अगर आपका पार्टनर कुछ नया आजमाना चाहता है तो उस पर हंसे नहीं। कार्यालय का प्रेम आपको एक चुंबक की तरह आकर्षित कर रहा है, लेकिन कार्यालय काम करने के लिए है और अपनी भावनाओं को दिखाने के लिए नहीं है, ये आपको याद रखने की जरूरत है। आपके सहकर्मी इस बात की सराहना नहीं करेंगे। यह एक मोह हो सकता है। आपने काम पर ध्यान लगाइए और अगर यह होना है तो यह निश्चित रूप से होगा, अन्यथा यह बुलबुले की तरह से फूट जाएगा। निष्पक्षतापूर्वक इसे ले। आज आप एक बहुत बड़ी साझेदारी को अंतिम रूप देने वाले हैं, लेकिन आपको अपने पार्टनर को अपने मिशन और लक्ष्यों के बारे में स्पष्ट बता देना चाहिए। यदि कोई विवाद हुआ भी तो आपके भावनाओं में बह जाने की संभावना है। इस प्रवृत्ति पर नियंत्रण रखें। आप दिन का अंतिम हिस्सा किसी बौद्धिक कार्यकलाप या कलाकारी संबंधी रुचि में लगा सकते हैं। आज आपको अपनी शारीरिक फिटनेस को और भी दुरुस्त करने के लिए किसी से प्रेरणा मिलेगी। आए आप दिमागी तौर पर यह बात अच्छे से जानते हैं कि आपको अपनी फिटनेस को सुधारना है, लेकिन करने के नाम पर आप पीछे हटते रहे हैं। आज आप किसी ऐसे व्यक्ति से मिलेंगे जो चाहे खुद बहुत अच्छे रूप आकार का स्वामी न हो, लेकिन आपको अवश्य प्रेरित करेगा। आज आप कोई नया व्यायाम कार्यक्रम या खाने का नया पैटर्न शुरू कर सकते हैं। आज का दिन संबंध सुधारने और पुराने गलतफहमी को स्पष्ट रूप से दूर करने के लिए एकदम उचित है। आज आप एक ऐसे व्यक्ति से मिल सकते हैं जो आपसे दूर हो गया था। इस बात की संभावना है कि प्यार की पुरानी दीवानगी आपके मन में दोबारा जग उठे। अतीत और वर्तमान के रिश्तों का संतुलन साधना आज के दिन का सबसे बड़ा चुनौतीपूर्ण कार्य होगा।
आप उस पैसे के साथ काफी लापरवाह हैं जो आपने अपनी जरूरत के लिए बचाया है, लेकिन आपको भविष्य में अपनी वित्तीय सुरक्षा के लिए अपनी असाधारण आदतों को नियंत्रित करना होगा। आप अपने निवेश के बारे में एक विशेष से परामर्श करें जो आपको धन के बारे में उचित परामर्श दे सके, जिससे धन की वृद्धि हो। आज आप जो भी कुछ शुरू करेंगे उसमें चाहे कितनी ही बाधाएं आएं, आपको सफलता मिलनी तय है। इस दिन के अंत तक आप दूसरों से फिर से बेहतर संबंध बना पाएंगे। अपनी प्रकृति में एक जरूरी बदलाव लाएं। हर संबंध में केवल अधिकार जताने की कोशिश में ना रहें। सबको बराबरी का दर्जा दें और आपको भी बदले में सबसे प्यार मिलेगा। आज आप थोड़े से घमंड के मूड में रहेंगे। अपनी इस साहसिक ऊर्जा को ऐसे लोगों का सामना करने के लिए बचाए रखें जो आपकी विश्वसनीयता पर आज संदेह जाहिर कर सकते हैं, लेकिन अगर आप खुद को उनकी बातों से प्रभावित होने देंगे तो आपकी तबीयत खराब हो सकती है। इन सबसे बचने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप या तो किसी फिटनेस कार्यशाला में भाग लें या किसी कैंप में जाकर मजे करें। आज आप अतीत के किसी ऐसे व्यक्ति के साथ मुलाकात करेंगे जिसका आपके साथ एक करीबी रिश्ता रहा है। इस मुलाकात की वजह से आप अपने मौजूदा संबंधों की गतिशीलता को बढ़ा सकते हैं या उसका स्वरूप पूरी तरह से बदल सकता है या पुराने रिश्ते का नवीनीकरण करके एक नई शुरुआत को चिन्हित कर सकते हैं। आप अपनी भावनाओं पर ध्यान दें, उसे छिपाए नहीं, और इस तरह से आप एक बेहतर दिन को, को जी पाएंगे। आप यह पता लगाने की कोशिश करें कि कौन सी वस्तु या चीज से आप अपने आप से सर्वश्रेष्ठ कार्य ले सकते हैं। यह आपकी विचारधाराओं और रचनात्मकता को भी अद्वितीय अनुभूति देगा। हालांकि आपके वित्तीय पुरस्कार में विलंब होगा, फिर भी अपने वित्तीय संकट से खुद को बचाने के लिए आपके पास पर्याप्त आय है। बस आप अपनी वस्तु को संरक्षित करके रखें और आप आसानी से विषम स्थिति से बाहर आ जाएंगे। आज का दिन घटनाओं से भरा रहेगा। स्थितियां आपके सामने किसी पुरानी अवांछित बात को फिर से लाकर खड़ा नहीं कर सकती हैं जिससे आप बचना चाहते थे। आपको इस समस्या से निपटने के लिए सहनशील नजरिए से सोचना होगा, क्योंकि आज आप बिना पर्याप्त कारण अपने आप सहित हर किसी पर सख्त रहे हैं। इस टकराव से नए अवसरे भी आएंगे। अंतिम परिणाम अच्छा ही होगा। आपके ऑफिस में काम का दबाव आपको तनाव दे रहा है। आय इससे आपकी सेहत भी प्रभावित हो रही है। या आपको इस तनाव से पार पाने का कोई उपाय ढूंढना होगा जिससे आप पिछले कुछ समय से जूझ रहे हैं। फिलहाल राहत के लिए या तो मसाज पार्लर से अपॉइंटमेंट ले लें या किसी ध्यान की कार्यशाला में भाग लें। ई सुबह की सैर आपके लिए काफी फायदेमंद रहेगी। जो किसी के साथ संबंध में हैं, उनके निजी जीवन में एक नया दौर आने वाला है। आप या तो शादी कर सकते हैं या लिव इन में रहने की योजना बना सकते हैं। इन दोनों ही स्थितियों में आपको काफी निवेश करना पड़ेगा।
क्योंकि घर को रीमॉडल करने की जरूरत होगी। जो अकेले हैं उन्हें कोई अंतरंग और मजेदार आदमी आज मिल सकता है। अपना बेहतर प्रयास डालें। आपने दूसरों का समर्थन किया है, परंतु वे अपने बारे में अच्छा नहीं सोचते, न जानते और आपके प्रयासों की सराहना करना वे भूल गए। आप ऐसे लोगों के बारे में चिंता न करें और अपने प्रयास जारी रखें। अपनी कार्य के प्रति अपनी भावनाओं को लगाए, न कि उन लोगों के लिए जो आपको महत्व नहीं देते। आपका दिमाग आज बहुत सक्रिय है। आप ऊर्जा और प्रेरणा से भरे हैं। आपके दिमाग में नई योजनाएं आती रहेंगी जिन्हें आप आसानी से कार्यान्वित भी कर पाएंगे। आपकी समस्या आज यही रहेगी कि आपके दिमाग में आज लगातार नए विचारों की बारसी आती रहेगी। आप अपने आसपास के सभी लोगों को भी अधिक प्रेरित कर पाएंगे। आज आपको वायरल ठंड या मौसमी बुखार से परेशान होना पड़ डी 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 एच सकता है। आपको इससे बचने के लिए समय से सावधानी रखते हुए दवा भी लेनी पड़ डी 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 एच सकती है। कुल मिलकर आपने अब एक स्वस्थ जीवन शैली अपनाई हुई है और आपको बहुत जल्दी इसके सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे। आपके दिमाग में बस स्वस्थ रहने की इच्छा छाई हुई है। आज आराम करने से आपको अपना स्वास्थ्य काफी बेहतर अनुभव होगा। पिछले कुछ दिनों से आपके वर्तमान या होने वाले संबंध को लेकर आपके मन में ढेर सारी चिंताएं और संदेह हैं। आज सारे संदेह मिट जाएंगे और आप अपने संबंध और अपने पार्टनर के बारे में स्पष्ट होकर सोच पाएंगे। आप अपनी लव लाइफ के बारे में अच्छा और स्पष्ट निर्णय भी ले पाएंगे। आज आपके कार्य क्षेत्र में आपके सितारे आपका साथ देंगे। ये आपकी वित्तीय जरूरतों के लिए काफी संतोषजनक है, लेकिन यह कार्यालय में ईर्ष्या को भी जन्म देगा। आज आपको अपने सहयोगियों के साथ पुराने बातें भूलकर उनके साथ आगे बढ़ना है, परंतु आपको दुश्मन और दोस्त की पहचान करने की भी जरूरत है, क्योंकि कोई सहकर्मी आपके करियर के विपरीत कार्य कर सकता है जो कि आपके करियर के लिए हानिकारक है। कि आप छोटी सी बात के बारे में सोच सोचकर परेशान हो। ऐसा सोचना प्राकृतिक है, लेकिन इससे आपकी घर और कार्यस्थल की शांति और कार्य की गति प्रभावित होगी। यह समय बड़े लक्ष्यों को सोचकर छोटी मोटी बातों को नजरअंदाज कर देने का है। आप काफी सख्त हैं और अपने खाने और एक्सरसाइज के मामले में हद से गुजर जाते हैं। यह भी ध्यान रखें कि अपने शरीर को सामान्य से अधिक तकलीफ देने से और भी कई समस्याएं पैदा हो सकती हैं, इसीलिए शांति से ही आगे बढ़ना ठीक होगा। आपको यह सब करना शुरू में थोड़ा सा अजीब लगेगा, लेकिन आप कर पाएंगे। अगर आप अपने शरीर को उसकी सामान्य सीमा से अधिक तकलीफ देना बंद कर दें तो यह समझ लें कि आलसी हों और किसी चीज के लिए ऐसे पागल होना दोनों ही ठीक नहीं है। आज आपका साथी आपको आश्चर्यचकित कर सकता है। लालसा और अकेलेपन का आज अंत होगा। आप अपने रिश्ते में एक कदम आगे की ओर बढ़ना चाहते हैं, लेकिन अपने साथी के साथ इस बारे में विचार विमर्श कर लें, क्योंकि यह साझा है।
जल्दबाजी करने से बचे, क्योंकि ये प्यार आपको अपनी मेहनत और अकथ प्रयासों के कारण मिला है। आपके साथी के इर्द गिर्द कुछ साजिश की बू आ रही है। दिन आंतरिक ऊर्जा के उफान से शुरू होगा। आप खुद को शांत और बिल्कुल धैर्यवान पाएंगे। आज बिजनेस संबंधी किसी बातचीत के लिए बहुत अच्छा दिन है, क्योंकि आज आपकी मानसिक शांति के कारण आप अपना इच्छित फल प्राप्त कर सकते हैं। आपकी अपने प्रतिद्वंदी से भी मुलाकात हो सकती है, लेकिन कोई भी आपको परेशान नहीं कर पाएगा। आज अपने माता पिता के साथ समय बिताना बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप हाल फिलहाल काफी व्यस्त रहे हैं तो उन्हें फोन करके या बिना बताए उनसे मिलने जाने के लिए बहुत अच्छा मौका है। इससे आपका तनाव काफी कम होगा। अपने भाई बहनों या माता पिता से मिलने जाते हुए पार्टनर को भी साथ लें लें सबके साथ होने सबको अच्छा लगेगा। अगर अकेले हैं तो आपके माता पिता आपको किसी खास से मिलवा सकते हैं। अगर आप बेरोजगार हैं तो एक अवसर आज आपके दरवाजे पर अपनी दस्तक दे सकता है। दोनों हाथों से इसे ले। आपके पास खोने के लिए कुछ भी नहीं है। कृपया करके मुफ्त सलाह प्रदान करने वालों से दूर रहे। आप नौकरी पाने के पश्चात अपनी ईमानदारी और समर्पण दिखाए, आपको एक नए क्षेत्र से अवसर प्राप्त हो सकता है। विभिन्न क्षेत्रों से आप अपने लिए नौकरियों खोजें। आज पैसे को संभल कर खर्च करें। सितारों के अनुसार आज आप बिना किसी बात के काफी खर्च कर सकते हैं। अगर आप ध्यान नहीं देंगे तो काफी बढ़ी रकम आज आपसे खर्च हो सकती है। आज विवादों और टकराव से बचना ही बेहतर होगा। स्वास्थ्य संबंधी कोई परेशानी नहीं होगी और आप बाहर घूमने का आनंद ले सकते हैं। आज आप सकारात्मक ऊर्जा से भरे हुए हैं। हालांकि आपकी सलाह अच्छी होंगी, लेकिन बिन मांगे दी गई। आपकी सलाह का हर कहीं स्वागत नहीं होगा। आपको आज खुद की ही सुननी चाहिए और खुद को खुश करने या संवारने के लिए आप काफी पैसे भी खर्च कर सकते हैं। हालांकि जहां तक आपकी इच्छाओं या आपके कामों से दूसरों का भी लेना देना है, थोड़ा संभल कर व्यवहार करें, क्योंकि लोग आपकी नेक इच्छाओं को भी गलत समझ सकते हैं। आज आप और आपके पार्टनर दोनों ही कोई फैसला करने के मूड में दिखाई दे रहे हैं। संभावना है कि आज आप बैठकर आराम से अपने इस संबंध के फायदे और नुकसानों की सूची बनाकर यह तय करेंगे कि आपको इसे आगे बढ़ाना है या नहीं। इस साधी लिखा पढ़ी में ऐसा हो सकता है कि आप या तो अपनी भावनाओं को कम महत्व दें या बिल्कुल न दें, लेकिन आपको कोई भी फैसला लेने से पहले अपने दिल की भी सुननी चाहिए। आपने अपने व्यक्तिगत काम में व्यस्त होने के कारण अपने पेशेवर कार्यों को कुछ समय के लिए अधर में लटका दिया था, लेकिन लोगों को कार्यस्थल पर आपकी बुरी तरह से आवश्यकता है। हालांकि अगर आप ईमेल पर संदेश या फोन पर जवाब न दें पाए तो इसमें कोई बुराई नहीं है। व्यय बढ़ेंगे, लेकिन आपको बहुत जल्द ही कुछ अप्रत्याशित धन प्राप्त होने के आसार है, जिससे आप अपनी वित्तीय स्थिति को काफी नियंत्रित कर लेंगे।
दिन आपके लिए अच्छा रहेगा, लेकिन ऐसा हो सकता है आज आपको अपने कार्यस्थल पर सावधानी बरतनी आवश्यक है। आप ये भूल रहे हैं कि आज के आधुनिक कार्यालयों में कुछ भी छुपा हुआ नहीं है, इसलिए आपको स्थितियों के मुताबिक खुद को ढालना पड़ डी सकता है। आज आपको विवेक की जरूरत है और अगर आप उसे अनदेखा करते हैं तो आपको अपने करियर के संदर्भ में कीमत चुकानी पड़ डी सकती है, इसलिए चौकन्ना रहने की जरूरत है। आप में समर्पण की अद्भुत भावना आ गई है। आपको परिवार से जुड़ी कई जिम्मेदारियां निभानी हैं और आप ऐसा बहुत अच्छे से करेंगे। जीवन की चुनौतियों से निपटने के लिए आप अपने कौशलों को निखारने और अपनी छुपी हुई क्षमता को बाहर लाने के प्रयासों में जुटे हुए हैं। आपका सफर मुश्किल हो सकता है, लेकिन आप इसका हर एक पल आनंद लेंगे। आप ऐसे ऑनलाइन ग्रुप्स में रुचि रख सकते हैं जो आपको अच्छी सेहत बनाए रखने के लिए प्रेरित करते हैं। आप उनको ज्वाइन भी करेंगे। आप अच्छा खाना खाने की सोचेंगे, लेकिन इसके बारे में अधिक ना सोचें, क्योंकि आप जब तह कठिन शारीरिक मेहनत वाला काम करके कैलोरीज खर्च कर लेते हैं तब तक चिंता की कोई भी बात नहीं है। दिन के अंत में सारा काम खत्म करके आराम की योजना बनाएं। अब समय आ गया है कि आप एक कदम पीछे हटकर शांति से अपने संबंध को तर्क की कसौटी पर भी परखें। आप अपने पार्टनर के बारे में मिली किसी सूचना को नजरअंदाज करते आ रहे हैं, लेकिन यह जान लें कि ऐसा करने से उसकी अहमियत या प्रभाव खत्म नहीं हो जाएगा। अपने संबंध के बारे में विश्लेषण करते हुए आपको उसे भी ध्यान में रखना चाहिए। आपको इस समय कुछ कठोर फैसले लेने पड़ डी एच सकते हैं। आप सफलतापूर्वक अपने रचनात्मक कार्यों को खत्म करने में सक्षम होंगे। इस जश्न को मनाने के लिए आप एक पार्टी की मेजबानी की योजना भी बना सकते हैं और जिन्होंने भी इस यात्रा में आपका समर्थन किया एवं अपने विरोधियों को भी समारोह में आमंत्रित करें। अपनी कमाई और खर्च के बीच संतुलन बनाए रखने के लिए भी प्रयास करते रहे। आपकी निजी और कामकाजी जिंदगी में कुछ बदलाव आने वाले हैं जिनसे आप असुरक्षित और चिंतित महसूस करेंगे, लेकिन इसे अपने ऊपर हावी ना होने दें और संतुलन बनाए रखें। कोई आपसे बदला लेने की कोशिश में है, इससे स्थिति और भी खराब हो सकती है। आज का दिन प्रशासनिक नौकरियों में या किसी भी क्षमता में सरकार के लिए काम कर रहे लोगों के लिए विशेष रूप से उपयोगी है। जो भी विस्तारपूर्ण कामकाज जो काफी समय से लंबित था उसे करने के लिए आज प्रयत्न करें, क्यों कि वह आसानी से समाप्त हो जाएगा। अगर आप अपने वर्तमान कार्यस्थल पर बेचैनी या फंसा हुआ सा महसूस कर रहे हैं तो आज का दिन एक नई नौकरी के लिए भी उपयुक्त है। अगर नई नौकरी एक प्रशासनिक क्षमता को लेकर है तो निकट भविष्य में आपकी सफलता की पूरी संभावना है। ऐसी स्थितियां आ सकती हैं जो आपको बिना सोचे काम करने के लिए उकसाएं।
यह सही समय है जब आपको सब कुछ अपने नियंत्रण में रखकर युद्ध स्तर पर काम करना है। अपने बच्चों या छोटे बहन भाइयों के लिए सुरक्षात्मक रवैया अपनाएं। आप बहुत अच्छी तरह सामाजिक गतिविधियों में शामिल होंगे और यहां आपका बहुत अच्छा स्वागत होगा। आप आज अपच से जुड़ी समस्याओं से परेशान हो सकते हैं, लेकिन आपको यह समझना होगा कि वास्तविक समस्या आपके पाचन तंत्र की नहीं, बल्कि उस तनाव तथा चिंता के कारण है जिससे आप जूझ रहे हैं। आई उसी ये ये स्वास्थ्य समस्याएं भी उत्पन्न हो रही हैं। आई इसीलिए अपने भोजन को बदलने की जगह कुछ मानसिक शांति देने वाले व्यायाम आपके लिए लाभकारी होंगे। आई सांस वाले व्यायाम विशेष लाभ देंगे। आपके लिए खुशियां मनाने का समय है। जो लोग विवाहित हैं उन्हें कोई व्यक्तिगत खुशी मिलेगी, जैसे बेहतरीन साथ का एक और वर्ष पूरा होने या परिवार में नए मेहमान के आने की ख्वाहिशी। जिनका अभी विवाह नहीं हुआ है उनके रिश्ते को परिवार वालों की ओर से, जो काफी समय से इस रिश्ते का विरोध करते आ रहे हैं, उनकी तरफ से हरी झंडी मिलने की संभावना है। आपका मन अभी आनंद और प्रेम की तरफ भाग रहा है, हालांकि इसके विपरीत आपका मन हमेशा कार्यों में उलझा रहता है, लेकिन यह ठीक है। काम से एक दिन की छुट्टी ले और अपने दिन का आनंद लें। ज्यादा चिंता न करें, क्योंकि आपको आनंद लेने और कार्य करने की सीमा झांत है। कार्यस्थल पर प्रबंधन आपके काम से बहुत प्रभावित है और आपको पदोन्नति भी मिल सकती है। आप प्रेरणा से भरे हैं और काफी अच्छी स्थिति में भी हैं। आपका दिमाग सक्रिय है और इसमें नए नए विहार और नीतियां आती रहती हैं। बेनाम आज का दिन आपके लिए सफलता से भरा रहेगा। हालांकि अगर आपने अपने स्वास्थ्य पर ध्यान नहीं दिया तो यह सब उल्टा पुल्टा भी हो सकता है। कई सारी विशेष घटनाएं और ऑफिस की पार्टीज आपके पाचन को खराब कर सकती हैं और फिर आपको अपने आसपास फिट और स्वस्थ लोगों को देखकर ईर्ष्या भी होगी। अपने अंदर नकारात्मकता न आने दें। खुद को यह विश्वास दिलाएं कि आप खुद भी नियमित वर्कआउट करके ऐसी ही सेहत हासिल कर सकते हैं। मिठाइयों और तैलीय खाने की मात्रा को कम करके आप अपनी सेहत को बिगड़ने से बचा सकते हैं। आपको दूसरे लोगों की लव लाइफ के ड्रामे का हिस्से बनने के लिए मजबूर किया गया है। आज का दिन आपके लिए पद व प्रतिष्ठा में वृद्धि लेकर आने वाला है। सामाजिक क्षेत्रों में कार्यरत लोगों को किसी पुरस्कार से सम्मानित किया जा सकता है। आप कामकाज पर पूरा भरोसा बनाए रखें। आप अपनी सुख सुविधाओं की वस्तुओं में भी इजाफा कर सकते हैं। घर परिवार में यदि सदस्यों में किसी बात को लेकर अनबन चल रही थी तो वह भी दूर होगी और बैंकिंग क्षेत्रों में कार्यरत लोग बचत की योजनाओं पर पूरा ध्यान लगाएंगे।
आपको महिला मित्रों से सावधान रहने की आवश्यकता है, नहीं तो वह आपको धोखा दे सकते हैं। आपका कोई काम आपके लिए सिरदर्द बन सकता है। आज का दिन आपके लिए आत्मविश्वास से भरपूर रहने वाला है। आपको लाभ के अवसरों पर पूरा ध्यान देना होगा। भाग्य का पूरा साथ मिलेगा। यदि आपने कोई जोखिम उठाया तो उसमें समस्या हो सकती है। सामाजिक विषयों पर आपको पूरा ध्यान देना होगा। दीर्घकालीन प्रयास आपके रंग लाएंगे। आप अपने कामों में जिम्मेदारी से आगे बढ़ें। आप यदि कोई बात गुप्त रखेंगे नहीं तो वह लोगों के सामने उजागर हो सकती है। आप नौकरी में यदि बदलाव की योजना बना रहे थे तो आपको कोई बेहतर अवसर हाथ लग सकता है। आपके घर आज किसी शुभ और मांगलिक कार्यक्रम का आयोजन होने से माहौल खुशनुमा रहेगा। आज का दिन आपके लिए अकस्मात लाभ दिलाने वाला रहेगा। आपको परिवार के सदस्यों का प्रेम और सहयोग बना रहेगा, लेकिन आप अपने शारीरिक समस्याओं को नजरअंदाज ना करें, नहीं तो बाद में वह कोई बड़ी बीमारी बन सकती है। बिजनेस में आज आपको कुछ जोखिम उठाना पड़े तो उसमें किसी अनुभवी व्यक्ति से सलाह अवश्य करें, नहीं तो आपका वह धन फंस सकता है। वरिष्ठ सदस्यों से यदि आप कोई बातचीत करें तो उसमें पूरी विनम्रता बनाए रखें। रक्त संबंधी रिश्तों में चल रही अनबन दूर होगी और ससुराल पक्ष का कोई व्यक्ति आपसे धन उधार मांग सकता है। आपको संतान पक्ष की ओर से कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। आज का दिन आपके लिए साख और सम्मान में वृद्धि लेकर आने वाला है। व्यापार में आपको बढ़ावा मिलेगा और आपको लेन देन के मामलों में सावधान रहने की आवश्यकता है। कार्य क्षेत्र में आप अपनी अच्छी सोच का लाभ उठाएंगे। आप अपने से ज्यादा औरों के कामों पर ध्यान लगाएंगे। साझेदारी में काम करने से आपको अच्छा लाभ मिलेगा। प्रेम सहयोग की भावना आपके मन में बनी रहेगी। राजनीति में कार्यरत लोगों को आज कोई महत्वपूर्ण जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है। आपके जीवन साथी की सेहत में कुछ गिरावट आ सकती है, जिसे लेकर आप।